Hello friends, welcome to my channel. तो देखिए फ्रेंड्स, आज हम ये ज़ीरो नंबर कान्हा जी की ड्रेस बनाना सीखेंगे और बिल्कुल स्टार्टिंग से सिखाई है मैंने ये वाली चोली सहित, मतलब पूरी डिज़ाइन देखेंगे। ज़ीरो नंबर कान्हा जी की है, आप इसको बड़े छोटे किसी भी साइज़ में बना सकती हैं। छोटे साइज़ में तो है ही ये, बड़े साइज़ में आप बना सकती हैं। पहले आप प्लेन के ये जो प्लेन घेरा बना रहे हैं, ये आप घेरा बनाएंगे, उसके बाद इस डिज़ाइन को बनाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने पहले पंद्रह चेन बनाई हैं, उसके बाद तीन चेन एक्स्ट्रा बनाई है, मतलब टोटल अठारह चेन हमने बनाई है। अब देखिए इन्हीं तीन चेनों को छोड़ के पंद्रहवीं जो चेन है, मतलब तीन चेनों को छोड़ के चौथी चेन में डबल क्रोशिया करेंगे। हर एक चेन में हमें एक बार डबल क्रोशिया बना लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमारे पास ये सोलह डबल क्रोशिया आएंगे। पंद्रह चेन में पंद्रह डबल क्रोशिया, तीन की जो चेन बनाई थी एक डबल क्रोशिया हम उसको काउंट करेंगे। वर्क को टर्न करेंगे, एक दो डबल क्रोशिया बनाई मैंने, वो सॉरी दो चेन बनाई। इस चेन में हमें वर्क नहीं करना है, नेक्स्ट चेन में करेंगे। देखिए मैंने ये हाफ डबल क्रोशिया बनाया है। हर एक चेन में हमें दो बार हाफ डबल क्रोशिया बनाना है इस तरीके से। देखिए हमारा ये राउंड भी कंप्लीट तो हो गया। देखिए एक हमने फर्स्ट पहले वाले उसमें तीन की चेन, दो की चेन रखी है, तो एक हमारा ये हुआ है। इस साइड से भी हम एक डबल क्रोशिया बनाते हैं। बीच के सारे चेन्स में दो दो हाफ डबल क्रोशिया मैंने कर लिए हैं। तो ये हमारे टोटल जो है तीस हाफ डबल क्रोशिया हैं। देखिए थर्ड राउंड करेंगे, इसमें हम अपना सेकंड कलर लगा लेंगे। छोटे कान्हा जी की है तो हम दूसरा कलर देखिए यहीं पे लगा देते हैं। ये है पिंक कलर। देखिए एक चेन बना ली यहीं पे मैंने। देखिए नेक्स्ट चेन में गई, यहाँ पे तो एक चेन हो गई, दो कर देते हैं। नेक्स्ट चेन में गई, देखिए ये रही नेक्स्ट चेन जो है। और डबल क्रोशिया की जो चेन होती है वो थोड़ी सी कम वो होती है, दिखाई देती हैं हाफ डबल क्रोशिया की। तो सिंगल क्रोशिया करना है हमें। अगले तीनों में एक एक सिंगल क्रोशिया किया है। देखिए ये हमारी राइट साइड है। चौथी चेन में हम दो बार सिंगल क्रोशिया करेंगे सेम चेन में। आगे आगे देखिए मैंने चार, पाँच पाँच चेनों में सिंगल क्रोशिया किया है, छठवीं चेन में इंक्रीज़ किया है। आगे भी ऐसे ही करेंगे पाँच चेनों में। पाँच के बाद छठवीं चेन में इंक्रीज़ करना है तो अब मैं ये कर लेती हूँ। अब देखिए पाँच के बाद हर छठवीं चेन में हम बढ़ा रहे थे। देखिए यहाँ पर भी हम, देखिए ये हमारा यहाँ पे इंक्रीज़ हुआ है। इसके बाद हमने देखिए हर पाँच के बाद बढ़ाया है तो इधर देखिए हमने तीन सिंगल क्रोशिया किए थे और इधर दो हैं, तो इसमें भी ऐसे आएगा। तो देखिए ये भी पाँच हो गए ना, हर पाँच के बाद छठवीं चेन में बढ़ाया है। तो देखिए हमारे टोटल कितने बढ़े हैं, एक, एक यहाँ पे हुआ, दो, देखिए तीन, चार और ये पाँच, पाँच टोटल हमने इंक्रीज़ किए हैं। चेन लेके धागे को काट देंगे यहीं पे, क्योंकि हमारा धागा यहाँ पर ही है। तो देखिए ये जो चेन है यहीं पे क्रोशिया डालेंगे, इसको धागे को पीछे की तरफ से ऐसे उठा लेंगे। अब देखिए एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे। अब हम इनको बांटेंगे। तो देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, दो, तीन हो गए, चार और ये पाँच। तो देखिए पाँच तो हमने आगे की तरफ ले लिए, पाँच पाँच दोनों हम आगे ले लेंगे। देखिए ऐसे थर्टी फाइव है हमारे पास, तो पाँच पाँच आगे ले लेंगे, ग्यारह पीछे ले लेंगे, तो ये हो गई इक्कीस। तो हमारे पास बचते हैं चौदह, तो साथ साथ हम बाजू में ले लेंगे। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठवीं चेन में जा कर के डबल क्रोशिया करेंगे, तो ग्यारह डबल क्रोशिया हम बैक साइड से करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स चार राउंड हमने टोटल बनाए हैं। पहले डबल क्रोशिया बनाया, फिर हाफ डबल क्रोशिया का, फिर सिंगल क्रोशिया का, फिर डबल क्रोशिया का। आप चाहें तो अगर आपको छोटी लग रही हो तो एक जो है सिंगल क्रोशिया का भी कर सकती हैं, और नहीं तो नहीं भी कर सकती हैं।
वैसे ये छोटे कान्हा जी के लिए ठीक आती है इतनी बड़ी। मैं अभी इतनी ही रहने देती हूँ। हमने ये यहाँ पे बंद कर दी, ठीक है। अब देखिए हम ना स्लिप करते हुए साइड में चले जाएँगे आर्म होल की तरफ, वहाँ से हम इसमें घेरा बनाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से हम घेरा बनाएँगे, एक दो तीन, डबल क्रोशिया बनाई। इस सेम चेन में एक बार और डबल क्रोशिया बनाया। नेक्स्ट चेन में गए, एक डबल क्रोशिया। हमें प्लेन घेरा बनाना है तो वैसे ही बनाएँगे, एक चेन में दो डबल क्रोशिया और एक में एक। तो मैं एक ये राउंड जो है कर लेती हूँ। राउंड हमारा कंप्लीट हो गया फ्रेंड्स, और थर्ड चेन में जा करके स्लिप स्टिच करके देखिए ज्वाइन कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स सेकंड वाला जो हमारा राउंड है इसमें एक दो चेन ले ली, यहीं पे हम एक बार double crochet half double crochet का राउंड करेंगे क्योंकि हमें घेरा छोटा ही रखना है। धागा लेंगे, यहाँ पे दो हो गए, नेक्स्ट चेन में गए, यहाँ पे एक half double crochet, second chain में गए, यहाँ पे भी एक बार हाफ डबल क्रोशिया और थर्ड चेन में जाकर के दो बार half double crochet same chain में। तो हमें दो चेनों में एक एक रखना है और हर तीसरी चेन में इंक्रीज़ करना है। तो हाफ डबल क्रोशिया का ये राउंड मैं कर लेती हूँ। देखिए राउंड हमारा कंप्लीट हो गया। सेकंड वाली चेन में जा कर के स्लिप स्टिच करके देखिए ज्वाइन कर देंगे, चेन लेके धागे को काट देंगे। तो देखिए इतना ही ये वाला घेरा बना है हमारा, इतना बड़ा। अब हम सेकंड कलर लगाएंगे, तो यहीं से स्टार्ट करेंगे। देखिए ये जो चेन है ये राउंड हम डबल क्रोशिया का ही करेंगे। तो देखिए एक दो तीन चेन बनाई, इन दोनों धागों को ऐसे पीछे रखेंगे। नेक्स्ट चेन में एक बार डबल क्रोशिया बनाया, उसके नेक्स्ट गए एक डबल क्रोशिया बनाया और उसके नेक्स्ट भी एक बार डबल क्रोशिया बनाया। देखिए चार चेनों में हमने चार बार डबल क्रोशिया बनाया है। एक दो चेन बनाई, एक चेन नीचे स्किप करेंगे, सेकंड चेन में डबल क्रोशिया बनाया, आगे की चेन में डबल क्रोशिया, ऐसे करके हमें बनाना है। चार चेनों में चार डबल क्रोशिया बना रहे हैं, ऊपर दो चेन बना रहे हैं, नीचे एक चेन स्किप कर रहे हैं। इस तरीके से इस राउंड को कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे देखिए तीन चेनों में ही चार कर दिए हैं और यहाँ पर भी, यहाँ पे एक चेन छोड़ेंगे, तीन जो चेन है इसके थर्ड चेन में जाके स्लिप स्टिच करके ज्वाइन करेंगे। देखिए इस तरीके से।
अब देखिए स्लिप करते हुए हम सेंटर में आ जाएँगे। देखिए यहाँ पे इसमें वर्क करना है हमें, तो मैं यहाँ पे आ गई सेंटर में। एक, दो, तीन, तीन चेन बना ली। इसके अंदर वर्क करेंगे अब हम दो, तीन बार डबल क्रोशिया बनाया, फिर यहीं पे दो चेन ली, इसी के अंदर फिर से तीन बार डबल क्रोशिया बनाया, दो और ये तीन। देखिए ऐसे धागा लेंगे और डायरेक्ट इस में चले जाएँगे होल में। यहाँ पे फिर से हम एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोशिया, सेंटर में दो चेन, इसी के अंदर फिर से तीन बार डबल क्रोशिया, दो, तीन, तीन डबल क्रोशिया। तो इस तरीके से हम ये जो हमारे ये दो चेन के होल बने हैं इनमें बना लेंगे। देखिए देखिए तीन डबल क्रोशिया हो गई, चेन ली, और ये जो लास्ट वाली देखिए चेन है, ये जो तीन की जो चेन लेते हैं थर्ड चेन में जा कर के स्लिप स्टिच करके देखिए ज्वाइन कर देंगे ऐसे। अब स्लिप करते हुए हम देखिए इसके यहाँ पे सेंटर में आ जाएँगे। ये जो हमने दो चेन बनाई है यहाँ पे आकर के ऐसे यहाँ पे बनाएँगे एक, दो, तीन चेन बनाई, इसी के अंदर चार बार डबल क्रोशिया बनाएँगे अब, एक, दो, तीन। देखिए चार हो गए, एक ये तीन की चेन हो गई, तीन डबल क्रोशिया हो गए। आगे एक, दो, तीन चेन बनाएँगे। ये जो डबल क्रोशिया है इसकी ये दो चेन उठा करके देखिए ये जो दो चेन उठा के यहाँ पे सिंगल क्रोशिया कर दिया। धागा लेंगे और इसी में फिर से चार बार डबल क्रोशिया बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार। देखिए ऐसे बनाया है चार डबल क्रोशिया, तीन की चेन बना के पर्ल स्टिच बनाया, इधर भी चार डबल क्रोशिया बना दिए। ये कली है और ये कली है, इस कली के बीच में ये जो है यहाँ पे हम एक सिंगल क्रोशिया ऐसे कर लेंगे, धागा लेंगे। नेक्स्ट देखिए ये जो कली है इसके बीच में गए, दो चेन जहाँ बनाई थी, एक डबल क्रोशिया, दो, तीन, चार, चार बार डबल क्रोशिया बनाया, एक, दो, तीन चेन बनाई। जो चौथा डबल क्रोशिया है उसकी ये दो ऊपर की चेन लेकर के ऐसे सिंगल क्रोशिया किया।
धागा लेंगे और इसी के अंदर फिर से चार बार डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक बार, दो बार, तीन, चार बार। ये कली और ये कली के बीच में जो है, ये देखिए यहाँ पर इसको हम ऐसे सिंगल क्रोशिया कर देंगे। इस तरीके से कुछ हमारी पत्ती बन जाएगी। बहुत छोटी सी ड्रेस है ये, ज़ीरो नंबर कान्हा जी की है। इसमें भी हमने सिर्फ चार राउंड बनाए हैं। देखिए इतनी बड़ी है। तो अब मैं इस राउंड को बना लेती हूँ। देखिए लास्ट हमारे लास्ट वाला पैटर्न है। चार डबल क्रोशिया किए, एक दो तीन चेन बनाई, लास्ट वाली डबल क्रोशिया की दो चेन उठा करके सिंगल क्रोशिया किया। इसी में फिर से चार बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन और ये चार, चार डबल क्रोशिया किए। सेंटर में यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया किया। और देखिए ये जो तीन की जो देखिए ये जो हम चेन बनाते हैं, थर्ड चेन में जा कर के स्लिप स्टिच करके देखिए ज्वाइन कर देंगे, चेन लेके धागे को काट देंगे, एक चेन लेके धागे को काट देंगे। इस धागे को हम सिक्योर कर लेंगे। और देखिए ये बहुत छोटी सी ड्रेस बनाई है, बिल्कुल जीरो नंबर के कान्हा जी हैं उनके। तो ये छोटा सा आसन है उनका, तो ऐसे बैठने में आसानी हो जाएगी। अगर आप इस ड्रेस को बड़े में बनाएंगे तो पहले प्लेन घेरा बनाइएगा, इन तीन रो को बाद में किनारी के तरीके से बना लीजिएगा। और छोटी तो ये है ही, जितने भी बड़ी आप बनाना चाहेंगी उतने बड़े साइज़ में ये बन जाएगी। यहीं पे देखिए दो बार सिंगल क्रोशिया करेंगे। ये जो ऊन होती है इसको ऐसे रखेंगे साथ में तो ये बुनती चली जाएगी। ये जो सिंगल क्रोशिया किया है यहाँ पे दो सिंगल क्रोशिया, हर एक रो में हमें दो बार सिंगल क्रोशिया करते जाना है ऐसे। देखिए कॉर्नर पे आपको पता ही है मैं ऐसे बनाती हूँ, दो सिंगल क्रोशिया, फिर दो चेन बनाएंगे और इसी के अंदर फिर से दो बार सिंगल क्रोशिया और करेंगे, तभी ये हमारा मुड़ेगा ऊपर की तरफ। तो देखिए दो सिंगल क्रोशिया इस साइड के लिए हो गए, दो ये ऊपर की तरफ के लिए हो गए। एक चेन स्किप करेंगे, देखिए ये एक चेन स्किप करी, नेक्स्ट चेन में दो बार सिंगल क्रोशिया। आप चाहें तो हर एक चेन में एक एक सिंगल क्रोशिया भी कर सकती हैं।
ऐसे करके ये मैं किनारे कर तो देखिए फ्रेंड्स, बनने के बाद ड्रेस हमारी कुछ ऐसी दिख रही है। मैंने पहले बताया आपको छोटे से कान्हा जी की है, ज़ीरो नंबर कान्हा जी हैं उनके। और ये आप सोच रहे हो इतनी चौड़ाई मतलब इक्कीस रखे हैं डबल क्रोशिया जो है। तो जैसे उनका कहना है कि थोड़ी लूज़ ही रहनी चाहिए पहनाने में। और ये मैंने दो दो राउंड किए हैं, इसके बाद ये डिज़ाइन बना दिए। अगर आप बड़े कान्हा जी की बनाएँगे तो पहले प्लेन राउंड अपने दो, चार, छः जितने भी आपको करने हैं वैसे कर लीजिए, फिर उसके बाद हम इस किनारी को बना देते हैं। तो बहुत ही इजी है ये, आप किसी भी नंबर के कान्हा जी को बना करके अपने पहना सकती हैं। छोटे बड़े जितने भी बड़े आप पहनाना चाहें, बनाना चाहें, सॉरी। तो बनने के बाद हमारी ड्रेस कुछ ऐसी दिख रही है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करिएगा, लाइक भी कीजिएगा और मेरी इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।